हेलो दोस्तों, मैं हूं संजय, pahadicooking चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं mix veg की सब्जी। 10 किलो यहां पर mix veg ली है, इसे फाइन चॉप कर लिया गया है। अब एक डेग में इसे बॉईल करने के लिए ऐड कर लिया जाएगा। दोस्तों, भंडारे में जो रेसिपी बनाई जाती है वहां पर शुद्ध रेसिपी बनाई जाती है। तो सबसे पहले इसको बॉईल किया जाता है ताकि वेजिटेबल में जो गंदगी होती है वो सारी निकल जाती है दोस्तों बॉईल करके, और कुक भी अच्छी तरह से जो है mix veg हो जाती है। mix veg में आलू, गोभी, मटर, बीन्स और बाद में पनीर का प्रयोग भी किया जाएगा। दोस्तों, अब बॉईल हमारी mix veg हो गई है। अब इसे ड्रेन आउट हम कर देंगे, जो गंदा पानी है उसे निकाल दिया जाएगा और वेजिटेबल को जो है एक अलग बॉल में जो है रख दिया जाएगा। यहाँ पर ग्रेवी को आप देख सकते हैं, बिना प्याज, अदरक, लहसुन के जो है इस ग्रेवी को बनाया गया है। पूरी शुद्धता का ध्यान रखा गया है दोस्तों। जो भंडारे में बनाई जाती है उसी तरह से इस mix veg को बनाया जा रहा है। तो ग्रेवी अब बनकर तैयार हो गई है और mix veg भी बॉईल हो गई है दोस्तों। अब इसे हम ऐड कर लेंगे ग्रेवी में, फिर इसे स्टर करेंगे थोड़ी देर के लिए। इसी तरह से जो है भंडारे में mix veg को बनाया जाता है दोस्तों, बहुत ही इजी स्टेपों से। और इसमें मसाले जो है ग्रेवी में ही डाले जाते हैं, सॉल्ट का प्रयोग स्वादानुसार किया जाता है। और आप देख सकते हैं अब जो है mix veg बनकर तैयार हो गई है दोस्तों। अभी इसे जो है 5 से 7 मिनट के लिए कुक करेंगे दोस्तों। हल्का इसको जो है कच्चा रखा जाता है, तकरीबन 70% जो है पहले कुक किया जाता है, फिर बाद में इसे 20% कुक किया जाता है और 10% जो है इसे थोड़ा क्रंची रखा जाता है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं भंडारे में बनने वाली mix veg की रेसिपी आज मैं आपके लिए लेकर आया था और बहुत ही इजी स्टेपों से बनाया जाता है। मैंने आपको सारा कुछ बताया कि किस तरह से पहले बॉईल किया जाता है और उसके बाद ग्रेवी बनाकर जो है उसमें ऐड कर लिया जाता है सारी mix veg को, और लग भी बहुत बेहतर रही है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। और बिल्कुल शुद्ध सब्जी जो है बनाई गई है और फिर इसे गर्मा गर्म रोटी चावल के साथ सर्व किया जाता है दोस्तों। ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जाकर आप ज़रूर लिखें। अगर पसंद आई होगी तो मेरे यूट्यूब चैनल pahadicooking को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। इस तरह की रेसिपी मैं लाता रहता हूं दोस्तों, और इस तरह की रेसिपी देखने के लिए आपको जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करना है दोस्तों।